टीवी हो या फिल्में हो, यहाँ से हम संस्कार लेते हैं, यहीं से हम प्रेरित भी होते हैं और इसमें जो कलाकार काम करते हैं बहुत सारे लोगों के वो आदर्श होते हैं। लेकिन इन कलाकारों से आपको अगर गलत प्रेरणा मिलने लगे तो फिर दिक्कत हो जाती है। अगर हम देखें तो ऐसे बहुत सारे धारावाहिक हैं जिनमें अगर वो पॉपुलर हो जाते हैं, अगर वो मकबूल हो जाते हैं, अगर वो विख्यात हो जाते हैं, तो उनमें धीरे-धीरे वो सारी चीज़ें अब डाली जाती हैं जो लोगों तक पहुंचाई जानी है। अगर आपने गौर किया होगा तो जब स्वच्छता अभियान चल रहा था तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी एक सीरियल खास तौर से जो बहुत ही मकबूल था, बहुत ही मशहूर था, जिसको हम तारक मेहता का उल्टा चश्मा के नाम से जानते हैं, उसके माध्यम से लोगों में स्वच्छता के प्रति जागरूकता की बात पहुंचाई थी। ये सीरियल, ये धारावाहिक जो होते हैं, ये बहुत सारे घरों में देखे जाते हैं और इनके माध्यम से वहाँ के बच्चे हों, बूढ़े हों, तमाम सारे लोग हैं, वो प्रभावित भी होते हैं और कई लोग उस तरह से व्यवहार भी करते हैं। ये एक बहुत बड़ा माध्यम है। हम अगर देखें तो इन माध्यमों का उपयोग कई विज्ञापन कंपनियां तो करती ही हैं, लेकिन कुछ विचारक, ख़ास तौर से हम अगर संघ की बात करें, आरएसएस की बात करें, तो वो भी अपने विशेष धर्म को लोगों तक पहुंचाने में इसका उपयोग कर रहा है। बहुत सारे तीज त्यौहार, बहुत सारी पाखंड, बहुत सारी मान्यताएं इन सीरियल्स के माध्यम से लोगों तक पहुंचाई जाती हैं, लोगों के मन में बिठाई जाती हैं। हम इनसे प्रभावित तो होते ही हैं, लेकिन अगर इनमें से ही कोई कलाकार कोई बात कह दे तो वो बहुत बड़ी बात हो जाती है। ऐसा ही हुआ अभी हाल ही में munmundutta, जो कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा इस सीरियल के, इस धारावाहिक की एक प्रमुख किरदार हैं, उन्होंने एक बात कह दी। एक विशेष जाति का नाम लेते हुए उन्होंने कहा कि वो उनकी जैसे नहीं दिखना चाहती, वो खूबसूरत दिखना चाहती हैं, क्योंकि वो YouTube पर कुछ नया प्रोग्राम लेकर आना चाहती हैं।
बिकॉज मैं youtube में आने वाली हूँ और मैं अच्छा दिखना चाहती हूँ, भंगी की तरह नहीं दिखना चाहती हूँ।
तो कौन सी एक खास जाति है जो बदसूरत है उनके उनके अनुसार, वो उसको इंगित करते हुए जब कहती है तो बहुत बड़ा बवाल मच जाता है। ये बात नई नहीं है, ऐसा पहले कई बार हुआ है और एक तरह से हम इसे इनका संस्कार भी मान सकते हैं। ये लोग ऐसे ही हैं। ये लोग चाहे वो खड़गपुर की उस महिला शिक्षिका की तरह हो या फिर हम तमाम उन गांवों को देखें जहां पर सिर्फ एक नारा लगा देने की वजह से 35 परिवारों को बहिष्कार झेलना पड़े या फिर किसी को मूछ रख लेने की वजह से कत्ल हो जाना पड़े, चाहे किसी को घोड़ी पर बैठने से मना कर दिया जाए। बहुत सारी ऐसी घटनाएँ हैं जो लगातार हो रही हैं। हालाँकि एक बात कही जाती है कि अब जातिवाद खत्म हो गया, लेकिन क्या वाकई ऐसा हुआ है? हम इन घटनाओं पर अगर गौर करें तो ये दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, दिन ब दिन लगातार नए स्वरूप में सामने आ रहा है। एक बात कही जाती है कि जातिवाद चूंकि खत्म हो गया है, जातिगत दुर्भावनाएं नहीं हैं, लोगों के मन में लोग एक दूसरे के साथ बैठ रहे हैं, उठ रहे हैं, इसलिए आरक्षण खत्म कर देना चाहिए। फिर ये सब क्या है? अगर ये सब है तो फिर अवसर का वो आरक्षण या फिर हम प्रतिनिधित्व का वो अवसर जो दिया गया है संविधान के माध्यम से, वो क्यों न लागू रहे। बहुत बड़ी बहस है, बहुत लोग इस पर अपनी अपनी बात कह रहे हैं। हम भी कुछ लोगों से बात करेंगे और जानेंगे वो क्या कहना चाहते हैं इस विषय पर।
पहले के ज़माने में छुआछूत था और इसलिए आरक्षण था, अभी नहीं है। कौन कहता है अभी अभी छुआछूत नहीं है? आज भी देश के अंदर में छुआछूत है। मैं अन्य राज्यों में भी काम करती हूँ, जैसे कि मैं मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में गई थी तो वहाँ के लोगों ने बताया है होशंगाबाद से कुछ दूरी पर एक गांव है और वहाँ आज भी ठाकुर लोग जो शेड्यूल कास्ट के लोगों की शादी होती है तो शादी होने के बाद में पहली रात को जैसे दुल्हन लेके आते हैं तो पहली रात ठाकुरों के घर में जाती है वो, तब वहाँ दलित अपनी बीबी को अपनी कहलाएगा। इतना ही नहीं, उधर होशंगाबाद के एक गांव में दलित लोगों के, यानी दलित लोगों को किसी पान टपरी पे, किसी चाय के टपरी पे चाय नहीं दिया जाता, तो उनकी अलग व्यवस्था उन्होंने अपनी बनाई है। इतना ही नहीं, मैंने जब भी बताई कि नांदेड़ में भी आज भी हमारे महाराष्ट्र के नांदेड़ डिस्ट्रिक्ट में चौंतीस लोगों के घर को बहिष्कृत किया गया क्योंकि वो नीचले जाति के हैं। आप उड़ीसा में जाके देखिए तो उड़ीसा में भी यानी एक सीमा रेखा ही तय कर दी गई है जो दलितों को बाहर रखने की, और आप कहते हो कि अभी नहीं है। कितने कित, कितने सारे आपको हम यानी दस्तावेज दे सकते हैं, पुरावे दे सकते हैं। आज भी मंदिरों में उन लोगों को, दलितों को जाने नहीं दिया जाता। मैं तो दलित नहीं हूँ, मैं बौद्ध हूँ, और जब तक के इस देश में वर्णवादी व्यवस्था ने तुम्हें दलित दरिद्री बना के रखा है, तुम अपने आप को जब तक के दलित कहलाओगे या जिस हिंदू या जो धर्म है इस धर्म में रहोगे तब तक के आप निचले ही कहलाओगे। अगर आपको मानवता में आना है, आपका इंसानियत का स्तर ऊंचा करना है, तो जिस धर्म में जाति व्यवस्था नहीं है, जिस धर्म में लिंग भेद नहीं, वर्ण भेद नहीं, जाति भेद नहीं, उस धर्म को, जिस धर्म को परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने 14 अक्टूबर 1956 में बौद्ध धर्म की दीक्षा लेके यह जाति व्यवस्था को नष्ट करने का काम किया है, इक्वेलिटी लाने का काम किया है। आप बौद्ध बनो, शुद्ध बनो। जो धर्म तुम्हें इंसान नहीं कहलाता उस धर्म में रहने की कोई भी दिलचस्पी मत रखो। और आप आज भी कहते हो, कितने सारे हम पुरावे दे सकते हैं कि आज भी जाति व्यवस्था है, आज भी अमानवीय अत्याचार है, आज भी जाति व्यवस्था के तहत महिलाओं के ऊपर भी जो अत्याचार होते हैं, एक तो वो महिला है करके और दूसरे वह दलित है करके। आप यूपी की भी बात देख लीजिए, आप बिहार में भी जाके देख लीजिए, कहीं भी जाओ इस भारत देश के अंदर में आप कहीं भी जाओगे तो जहाँ जाओगे वहाँ आपको जातीयता दिखेगी ही। आज भी इक्कीसवें सदी, इक्कीसवीं सदी में भी आज कायम है। और आप कहते हो आरक्षण की जरूरत नहीं, आरक्षण भीख नहीं है, ये प्रतिनिधित्व का अधिकार है। हमें जो, जो जाति व्यवस्था के तहत जो मानवीय समाज आज भी दलदल में फंसा है, उसे उसका दर्जा सुधारने के लिए, उसका दर्जा अच्छा बनाने के लिए यह एक व्यवस्था है जो भारतीय संविधान में बनाई गई है और यह तब तक रहेगी जब तक इस देश से जाति व्यवस्था नष्ट नहीं होंगी, जब तक के इंसान को इंसान के तरह देखा नहीं जाएगा, जब तक के उसको मानवीय दर्जा दिया नहीं जाएगा, तब तक के आरक्षण जारी रहेगा।
तो हम देख रहे हैं कि जातिवाद कहीं से भी कम नहीं हुआ, नए स्वरूप में, नए नए रूप में ये ज़्यादा बढ़ रहा है। या एक तरह से हम ये भी देखते हैं कि लोगों में दुर्भावनाएं पहले से कहीं ज़्यादा बलवती हुई हैं इन पिछले कुछ सालों में। जो एक रफ्तार जीवन ने पकड़ ली थी कि लोग एक दूसरे की तरफ इस तरह से नहीं देख रहे थे, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में अगर हम देखें तो ये भावनाएं बढ़ी हुई हैं।
तारक मेहता उल्टा चश्मा की अभिनेत्री munmundutta उर्फ बबीता द्वारा अपने YouTube चैनल के माध्यम से अनुसूचित जाति वर्ग के जो कोरोना काल के अंदर अपनी सेवा समर्पण के लिए जाना जा रहा है, उनके खिलाफ आर्टिकल 15 के तहत दिए गए अधिकारों का खुला मजाक उड़ाया गया और उनको जाति सूचक शब्दों से अपमानित किया गया। इसी संदर्भ में भीम सेना और डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर जयंती उत्सव समिति के माध्यम से महू थाने पर एक लिखित शिकायत दर्ज कराई गई है और निजी परिवार बाबा साहब संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर जी की जन्मभूमि से एक निजी परिवार इस फिल्म अभिनेत्री पर हम लगा रहे हैं ताकि भविष्य के अंदर कोई भी व्यक्ति अनुसूचित जाति और जनजाति के ऊपर जाति सूचक शब्दों का उपयोग ना करे, उन, उनको मानसिक तौर पर शोषण ना कर सके। इसलिए आ, हमने ये परिवाद दायर किया है, कर रहे हैं और एक लिखित शिकायत मऊ थाने पर दर्ज की गई है। सभी से अनुरोध है कि इस विषय के अंदर पूरे देश के अंदर विरोध होना होना चाहिए ताकि भविष्य में कोई भी व्यक्ति अनुसूचित जाति हो जनजाति हो उनके खिलाफ अभद्र भाषा का उपयोग ना कर सके और हम प्रशासन से उचित कार्रवाई की मांग करते हैं।
सुवर्ण द्वारा आज भी हमारे देश में दलितों के ऊपर में अत्याचार होता है। अभी फिलहाल की घटना है महाराष्ट्र के नांदेड़ में चौंतीस आम्बेडकरी परिवारों के ऊपर में स्वर्ण समाज के लोगों ने बहिष्कार किया है। ये कोई पहली घटना नहीं है, सदी से सदियों से ये घटना होती हुई आ रही है। हमें जो आरक्षण दिया गया है, ये बाबा साहब ने हमारे उत्थान के लिए हमें आरक्षण दिया है कि हम गैर बराबरी के लोगों से हम लोग बराबरी के बराबरी में आना चाहिए। तो सबसे बड़ा कारण यह है कि हमारे देश में जो व्यवस्था चल रही है तो वो व्यवस्था के बारे में हमें समझ होना चाहिए कि इस देश की व्यवस्था कौन कौन लोग चला रहा है, किस मानसिकता के लोग चला रहे हैं। अगर ये मानसिकता के लोग हमारे देश की सत्ता चला रहे हैं तो ज़रूरी है ये लोग हम लोगों के ऊपर में अत्याचार करेंगे, क्योंकि इनकी जो व्यवस्था है वो स्वर्ण व्यवस्था है। ये अपने आप को एक उच्च जाति की व्यवस्था समझते हैं और हमें हमारे ऊपर में ये लोग अत्याचार ये लोग हमेशा करते रहेंगे। जहाँ कहीं भी अगर दलित समाज, अंबेडकर समाज, बौद्ध समाज के ऊपर में अगर अत्याचार होता है तो हम लोग भीम सेना वहाँ पर मुंह तोड़ जवाब इन लोगों को देंगे और हमेशा दलित वर्ग, अंबेडकरी और बौद्धिस्ट लोगों के साथ में ये भीम सेना खड़ी रहेंगी।
इस देश की तो महिलाएं भी जो है वो भी प्रताड़ित रही है, इस देश की ऊंचे वर्ण की भी महिलाएं प्रताड़ित रही है, उनको भी शिक्षा का अधिकार नहीं था। तो आरक्षण यानी क्या है? तो आरक्षण यानी अधिकार है। पहले इस बात को समझ लीजिए।
जब तक के हम अपने अंदर में यानी एक मानवीयता नहीं लाते, इंसानियत अपने अंदर में नहीं लाते, तब तक के ये ऐसा ही चलता रहेगा। और इसलिए यह देश जो है वो यानी इस देश में संत महामानवों की पैदाइश हुई है। ये इस देश की भूमि जो है बड़ी पवित्र भूमि है। यहाँ इंसान को इंसान के आ, समान देखने वाले यहाँ के संत महापुरुष हुए हैं। तथागत सिद्धार्थ गौतम बुद्ध हो, चाहे जैन हो, महामुनि जैन हो, चाहे जितने भी संत और महापुरुष हुए हैं, उन्होंने इक्वालिटी की बात की है, समता की बात की है। सिर्फ ये बाहर से आए हुए लोगों ने ही इस देश में अपनी व्यवस्था चलाने के लिए या मनु का राज चलाने के लिए इन्होंने अनइक्वालिटी लाई और आरक्षण ये इक्वालिटी की बात करता है। जब तक के देश में इक्वालिटी नहीं आएंगी, जब तक के देश में समतामूलक समाज नहीं बनेगा, जब तक के देश में वर्ण, वंश, लिंग यह भेदभाव खत्म नहीं होगा, तब तक के यह अधिकार चलता रहेगा। फिजूल की बातें करने से कुछ नहीं होता। तो पहले अपने अंदर में मानवता के बीज बीजारोपण कर लो और सभी को एक इंसान के दृष्टि से देखना चालू करो। और इंसान को इंसान से जब तक के नहीं देखोगे तब तक के आ, ये अनइक्वालिटी रहेगी और इस अनइक्वालिटी को ख़त्म करने के लिए ही, इक्वालिटी लाने के लिए ही यह अधिकार है।
ये दुर्भावनाएं आखिर कम क्यों नहीं हो रही हैं, ये एक बड़ा सवाल है। हम अगर देखें तो उस IIT की प्रोफेसर पर अभी भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। हालांकि munmun dutta के खिलाफ बहुत सारी शिकायतें दर्ज कर की जा चुकी हैं, बहुत जगह पे ये विरोध भी दर्ज कराया जा चुका है। वहीं पर अगर हम देखें तो उन 34 परिवारों का पता नहीं क्या हुआ, क्योंकि उस पर अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ है। तो ये सारी घटनाएं लगातार हो रही हैं, उसके लिए लोग जागरूक होकर उसके खिलाफ लड़ भी रहे हैं। लेकिन सवाल वहीं आता है कि ये दुर्भावनाएं आखिर कम क्यों नहीं हो रही, ये संस्कार आखिर जारी क्यों है, इन इस प्रकार की ये जो नफ़रत जो है वो कहाँ से पिरोई जा रही है, इस पर विचार करने की ज़रूरत है। क्योंकि जिस जाति का नाम आपने लिया है munmun dutta, वो जाति सफाई करती है। अगर हो सके तो अपने अंतर्मन की सफाई भी करवा लेना, और ज़रूरत आपको अधिक सुंदर दिखने की है मन से।